नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल पलंबर एक्सपर्ट राउस आप में आप लोगों का स्वागत हैं उमीद गरता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे और आपकी दुआ और प्यार से मैं भी ठीक हूँ दोस्तों आज हम फाइनल फिटिंग कर रहे हैं जो कि मैं आप लोगों को बैक कैमरे से दिखा रहा हूँ कि हमारे पास फाइनल फिटिंग करने के लिए कौन-कौन सी चीचे हैं और उसके बाद ये जो मकान जो मैं कंपलेट कर रहा हूँ इसमें अभी कंटिनू चार-पास पार्ट आएंगे जिसमें मैं आप लोगों को बताना चाहँगा वाल एंगिंग शीट है जिसमें बोल्ट वाली भी है रैक बोल्ट की और एल की एलन की से जो शीट टाइट होती वो भी है और उसके बाद जो जो वासवेशन डाइवर्टर का आपर पार्ट होता है वो भी है और बातरों करेंगे वो भी बताएंगे और इसके इलावा वासवेशन टेबल टोप है उसको हम किस तरह से इंस्टॉल करेंगे उसके बारे में भी हम बताएंगे आपको तो अभी मैं आपको सिर्फ यह थोड़ी सी एक जलक दिखाने के लिए ही वीडियो बना रहा हूं कि हमारे पास अ अच्छी लगी है और इतना प्यार और स्पोर्ट देने के लिए आप सभी का हाथ जोड़ कर धन्यवाद करता हूं मैं आपका और इस तरह से आप लोगों का स्पोर्ट और प्यार मेरे उपर बनाए रखें और आप लोगों को अच्छी अच्छी वीडियो और यूनिक तरह है कि कुछ ने कुछ अलग टोपिक की वीडियो आती रहेंगी जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार हैं वो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइगन के बटन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफुकेशन जो है वो आप आप लोगों को मिल जाए तो मैं बैक कैमरे से आपको दिखाता हूं अभी हमारे पास क्या-क्या यहां एविलेबल है और हम इनको जब इंस्टॉल करेंगे वो भी हम आपको दिखाएंगे जैसे बातरूम की टैप है या कोई एंगल वाल है वो हम उसका किस तरह से मेजरमेंट करते हैं या किस तरह से हम लगाते हैं लगाने को तो हर प्लंबर लगाता है लेकिन सबका अपना अपना तरीका होता है लगाने का अरजस्टमेंट करने का तो मैं बैक कैमरे से पहले आपको यह दिखाता हूं उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे जब उसमें है और फिर मैं आप लोगों को बारी बारी स्टेप बाई स्टेप एक एक आइटम के बारे में बताऊंगा कौन सा आइटम है और ये कौन सा आइटम क्या वर्क करता है उसके बारे में भी मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने की कोशिस करूँ आप लोगों को तो कि यह वीड जो की अलग मोडल है और ये मोडल अलग है और इनकी ये हमारी कैप है और कुछ कंसिल्ड वाल के अपर पार्ट अमने डब्बे में रखें ये सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए यहां पर हैं उसके बाद में दोस्तों हमारे पास ये सावर है बारा इंची का जो की इसक पास आये थे अभी यहां पर और बाकी जो सावर और इनकी रोड है वो यहां पर रखी है इनके उपर देख सकते हैं आप ये इनकी रोड है टोटल हमारे छे सावर है और ये बाकी के जो सावर का जो जिन में से रेन होता है पानी आता है ये रखें एक दो तीन और एक चार दो हमारे ये रख़े हैं, 6 होगे, उसके बाद में हमारे पास ये 6 तैप हैं, एक, दो, तीन, च्यार, पांच और एक ये 6 तैप हैं, जो की बात्रुम डाइवर्टर की तैप हैं, ये हमारी नोजल वाली तैप हैं, जो की कहीं वासिंग एरिये में, या कुलर्ट में पानी अप्पैइनुटन की के छेवत् herself में पढू हैं पस्की हेगु तीन पक्राइए ये हमारे पत्राविर्टों के अपन कर के हम लोगों को दिखाए आप वाससेशन के डाइवेटर के अपर पार्ट हैं ये देख सकते हैं आप फुल वीडियो में बनाऊँ गाई तकी बात्रूम का डाइवेटर का अपर पार्ट में क्या का सामान होता है किस तरह से इसको इंस्टॉल करते हैं उसके बारे में डिटिल में आपको पूरी दूँगा नेक्स्ट और आठ तो ये दोस्तों आप लोगों ने देख लिया टोटल हमारा जैक वार कमपनी का है तो दोस्तों उमीद करता हूं आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी और जितने भी ये हम काम करेंगे बात्रूम डाइवेटर वासवेशन डाइवेटर ग्रोहे का अपर पार्ट, कंसिल्ड का अपर पार्ट, टैबल टोप पास्वेशन, जितना भी हम काम करेंगे, हर एक के उपर एक वीडियो बनाएंगे, और वाल एंगिंग शीट की भी वीडियो आएंगी, जो कि दो तरह की हैं, एलन की वाली भी है, और रैक बोल्ट वाली भी है, तो ज्याद काम में हम थोड़ा बीजी हो जाते हैं, टाइम नहीं मिलता, इसलिए हम आपको टाइम नहीं दे पाते, लेकिन अभी जो हम ये मकान जो फाइनल कर रहे हैं, इसमें कम से कम भी 5-6 वीडियो में बनाऊगा, हर टोपिक के उपर, तो आप उन्हें देखना ना भूलें, अभी चार-पांस दिन लगातार हर रोज एक वीडियो अपलोड होगी, नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलूँगा, तब तक के लिए धन्यवाद